Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. मैं आप सभी कक्षा चार व पाँच के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ यहाँ पर क्विज अभ्यास सॉल्यूशन। सभी सब्जेक्ट्स के क्विज अभ्यास सॉल्यूशन हम इसी पार्ट में देखने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सभी के आंसर्स मिल जाएं। तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले गणित की क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन, जिसमें सबसे पहले आपको दे रखा है फर्स्ट क्वेश्चन में एक पिक्चर दे रखी है। देखिए यहाँ पर ब्लॉकों की संख्या को गिनिए, आपको ब्लॉकों की संख्या गिननी है। तो यहाँ पर देखिए इकाई और दहाई में बताना है आपको। तो यहाँ पर चार इकाई हैं और चार ही दहाई हैं, तो ऑप्शन जो सेकंड है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला है चार दहाई धन पाँच इकाई इक्वल टू कितना हो जाएगा। तो जब हम जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच इकाई में पाँच लिख देंगे, चार दहाई में चार लिख देंगे, तो हो जाएगी संख्या फोर्टी फाइव पैंतालीस। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए आपको कुछ एक पिक्चर में इस टाइप से दिखाई दे रहे हैं कुछ स्टिक्स, माचिस की तीलियाँ। तो माचिस की तीलियों की संख्या बराबर कितने दहाई और तीन इकाई है, ठीक है, तीन इकाई है और दहाई कितना है, एक दो तीन चार पाँच। तो यहाँ हो जाएगा आपके पास में आंसर पाँच एक दहाई है यहाँ पर, पर यहाँ ऑप्शन नहीं है इसलिए ऑप्शन फोर्थ को करेक्ट कर दिया गया है यहाँ पर फोर्थ, जबकि यहाँ पर पाँच दहाई है और तीन इकाई है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आपको फोर को क्लिक कर देना है अगर आपको क्लिक करने का बोला जाएगा तो, और अदरवाइज इसका करेक्ट आंसर रहेगा पाँच दहाई और तीन इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दहाई इकाई में दे रखा है। अगेन हमें अबेकस की संख्या दे रखी है। देखिए दिए गए अबेकस द्वारा कौन सी संख्या दर्शाई गई है, तो देखिए तीन इकाई में कितना है चार और दहाई में है दो, तो यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी फोर चौबीस, ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कितने दहाई और सात इकाई बराबर कितना संख्या होगी सत्रह, तो यहाँ पर एक दहाई और सात इकाई बराबर हो जाएगा सत्रह। अगला क्वेश्चन है यहाँ डोनट्स दे रखे हैं आपको, देखिए कुछ चार में डोनट्स हैं और बाहर की चार जो हैं वो बाहर हैं। ठीक है, दस डोनट्स और चार खुले डोनट्स हैं, उसके पास कुल कितने डोनट्स होंगे, तो यहाँ पर देखिए चार इकाई में लिख देंगे और जो आपका तीन जार हैं तीनों में दस दस हैं, तो यहाँ पर तीस हो जाएगा, तो तीन क्या है आप यहाँ पर लिख देंगे दहाई में, ऑप्शन फोर्थ को क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अबेकस में इकाई में जीरो दे रखा है, दहाई में तीन है, तो यहाँ संख्या बन जाएगी तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर अगेन हमें एक पिक्चर दे रखी है, दिए गए बिंदु की संख्या गिनिए, सही विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर देखिए एक इकाई दे रखा है और तीन दहाई दे रखा है, तो यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन थर्ड, तीन दहाई और एक इकाई। अगला है तीन दहाई धन पाँच इकाई बराबर कितना हो जाएगा पैंतीस, तीन को दहाई में लिख देंगे, पाँच को इकाई में लिख देंगे, यहाँ ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है संख्या सैंतीस में कितने दहाइयाँ हैं, तो यहाँ पर दहाइयाँ हैं तीन, तो ऑप्शन थर्ड करेक्ट कर देंगे। इकाई पूछेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सात इकाई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको दहाई और इकाई में अगेन कुछ बिंदु दिखाई दे रहे होंगे। दिए गए क्षेत्र में कितनी दहाइयाँ इकाई हैं, गिनती कीजिए और सही विकल्प चुनिए। तो तीन इकाई हो जाएगा यहाँ पर और तीन ही दहाई हो जाएगा, तो ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, तीन दहाई तीन इकाई। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकल्प 28 के बराबर है? तो आठ इकाई हो जाएगा, दो दहाई हो जाएगा, ऑप्शन फ़र्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अब देखेंगे सब्जेक्ट english के क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन, जहाँ पर आपको सबसे पहले एक पिक्चर दे रखी है। What is shown in the given picture, आपको ये पिक्चर किस चीज़ की दिखाई दे रही है? ये है क्लासरूम, जहाँ पर बेंचेस लगी हुई हैं, चेयर्स लगी हुई हैं, ठीक है, कुछ स्टडी मटेरियल वॉल पे चिपका रखा है, तो ये क्या है? क्लासरूम, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट एक पिक्चर दे रखी है, what is shown in the given picture, ये है अलमीरा की पिक्चर, तो ऑप्शन सेकंड को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट अगेन हमें पूछा है what is shown in the given picture, ये है फुटबॉल, तो ऑप्शन फ़र्स्ट करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट अगेन हमें पूछा है what is shown in the given picture, तो ये है एयर कंडीशनर, जो जिससे रूम एसी बोलते हैं, जो कि विंडो पर लगाया जाता है, विंडो एसी। जो स्प्लिट एसी होता है वो दीवार पर लगता है और जो विंडो एसी होता है वो किसी विंडो में लगता है। तो ये है विंडो एसी की पिक्चर, यहाँ पर हम करेक्ट करते हैं एयर कंडीशनर। नेक्स्ट है अगेन एक पिक्चर दे रखी है, the person who is flying the aeroplane is known as, तो जो फ्लाइंग करता है एरोप्लेन को वो कौन होता है? वो होता है पायलट, तो ऑप्शन फोर्थ करेक्ट कर देंगे। अगला क्वेश्चन है, हमें अगेन एक पिक्चर दे रखी है, what is shown in the given picture, तो ये साइन जो है रेड वाला आप देखिए, प्लस का साइन है रेड में, जो ये कहाँ पर दिखाई देता है आपको? हॉस्पिटल का साइन है, ठीक है, तो ऑप्शन थर्ड को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट हमें एक प्रतिमा दे रखी है, एक मूर्ति स्टैचू दे रखा है, what is shown in the given picture, तो ये है स्टैचू, ठीक है, ये है महाराणा प्रताप का स्टैचू। नेक्स्ट है एक अगेन पिक्चर दे रखी है, what is shown in the given picture, तो ये है वायलिन, तो ऑप्शन फोर्थ को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट अगेन एक पिक्चर है, who is shown in the given picture, तो ये है बनियान ट्री, बरगद का पेड़, ठीक है, जिसे बनियान ट्री कहते हैं english में, ऑप्शन थर्ड को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट है who is shown in the given picture, ये है व्हील चेयर, तो यहाँ पर ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है अगेन एक पिक्चर है, तो ये what is shown in the given picture, ये है स्टेयरकेस, तो ऑप्शन फ़र्स्ट करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट है what is shown in the given picture, ये तो आप सभी को पता होगा, ये है मोबाइल फोन, तो ऑप्शन थर्ड को करेक्ट कर देंगे। अब देखेंगे सब्जेक्ट हिंदी के क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन, जिसमें क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में श अक्षर प्रयुक्त हुआ है, तो श अक्षर है ओनली कलश में, तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट है शलजम शब्द में तीसरे स्थान पर कौन सा अक्षर है, तो यहाँ पर जय अक्षर है, जय के नीचे बिंदु लगा हुआ है, तो यहाँ पर ऑप्शन थर्ड को करेक्ट कर देना है। अगला है ये किसकी पिक्चर है, मटका, तो यहाँ पर टे लिखने से ये वर्ड पूरा हो जाएगा मटका, तो ऑप्शन सेकंड को करेक्ट कर देंगे। अगली पिक्चर है एक पेन की, चित्र में दिए गए वस्तु का नाम क्या है, जिसे बोलते हैं हिंदी में कलम, तो ऑप्शन फोर्थ को करेक्ट कर देंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द में त्रय की ध्वनि प्रयुक्त हुई है? त्रय की ध्वनि है पात्र में, ठीक है, ऑप्शन थर्ड करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट है, ये है सूरज चाचा, तो यहाँ पर हम इसे पूर्ण करेंगे जय लिख करके, जिससे बन जाएगा ये सूरज। नेक्स्ट है, चित्र एक, चित्र दो, चित्र तीन, चित्र चार दे रखा है। दिए गए चित्रों में से किस चित्र ने नाम में रे की ध्वनि है? रे की ध्वनि है रस्सी में, चित्र नंबर चार में, तो ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में संयुक्ताक्षर नहीं है? संयुक्ताक्षर यहाँ पर देखिए श, क्षत्रिय वाला, त्रय, ज्ञ, ये सभी संयुक्ताक्षर हैं। कोश, ये है सभी व्यंजन, तो यहाँ पर ऑप्शन सेकंड को करेक्ट कर देंगे, जो कि संयुक्ताक्षर नहीं है, सिर्फ अक्षर है। संयुक्ताक्षर यानी दो अक्षरों से मिलकर बना जो शब्द, जो वर्ण होता है उसे बोलते हैं संयुक्ताक्षर। अगेन हमें एक पिक्चर दी गई है, चित्र में दी गई जगह का नाम क्या है? बच्चे स्कूल ड्रेस में दिखाई दे रहे हैं और पीछे स्कूल दे रखा है, तो यह यह इसे करेक्ट करेंगे विद्यालय से, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला है, यहाँ पर किस वर्ण को लिखें जिससे कंप्लीट हो जाए? ये है लड़की का चित्र, तो यहाँ पर लय लिख देंगे, ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस शब्द में दो संयुक्त अक्षरों का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ हो जाएगा ऑप्शन थर्ड करेक्ट क्षेत्र, जिसमें श और त्रय दोनों ही संयुक्ताक्षर हैं, तो ऑप्शन थर्ड को करेक्ट कर देंगे। अगला है, चित्र में गाय क्या खा रही है? ये ज्ञा नहीं है, ये गाय है, तो गाय क्या खा रही है? घास, तो ऑप्शन सेकंड करेक्ट कर देंगे। इस तरह से डन होता है आपकी सब्जेक्ट hindi, english और गणित के क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन। उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आए होंगे और आप अच्छे से समझे होंगे सभी क्वेश्चन को। इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस और भी इंपॉर्टेंट पार्ट्स देखते रहते हैं और भी देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।